प्रभातकाबर.com विश्वास्वई रवतार नई प्राप, नेवला, वानर, जैकाल और बैल इसके लावा लोग बताते हैं कि कुछ पक्षियों के भी मुंडों पर मंदर को स्थापित किया गया था पहले यहाँ पर बली प्रथा की भी परमपरा थी जो समय के साथ खत्म कर दी गया मंदर के बारे में माननेता है कि जो भी मन्नत यहां मांगी जाती है वो पूरी होती है दूर दराज से श्रद्धालू यहां आते हैं और अपनी मुराद मांगते हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि वो पूरी जरूर होती है फिलहाल हम आपको मंदर के बारे में और भी चीज़े बताएंगे मंदर का प्रांगर घुमाएंगे मंदर में क्या-क्या चीज़े खास है उन सब बातों से आपको रूबरू कराएंगे लखनओ के कैसरबाग स्थित घसियारी मंदी में काली माता का मंदिर 158 साल पुराना है इसकी स्थापना की कहानी भी बड़ी रोचक और अनोखी है बताया जाता है कि तांत्रिक मधू सूदन बैनर जी के सपने में काली मा आई काली मा ने उनको आदेश दिया कि इस जगह पर एक मंदिर स्थापित होना चाहिए जिसके बाद उन्होंने खुद अपने हातों से मिट्टी की एक मूर्ती बनाई और स्थापित किया मंदिर के स्थापना पाँच जीव मुंडो पर हुई है साप, नेवला, वानर, जैकाल और एक पक्षी समेत कुल पाँच जीवों की खोपडियों की आधार शिला पर मा की स्थापना हुई है जोकि मंदिर के स्थापना बंगाल परंपरा के अनुसार हुई है तो मंदिर की देख रेक भी बंगाली लोग जादा करते हैं और उनकी आस्था भी मंदिर में बहुत है मंदिर में बली देने की अनोखी प्रथा है ये अकेला मंदिर है जहां बक्रे की बली दी जाती थी लेकिन धीरे धीरे समय के साथ ये प्रथा खतम हो गई और अब यहां पर पंच फलों की बली मा के सामने बने कुंड में दी जाती है शारदी नवरातर में यहां महिशासुर मर्दनी का विशेश पाठ होता है दुरगापूजा के दौरान इस मंदिर में धाक वादन की प्रतियोगिता भी होती है जो शहर में अपने आप में खास है आपके साथ कभी कुछ हुआ भाला हुला हुआ है अरे भाला तो हुआ है है कहां रहने वाले है बहराइट से यहां पर आए तो यह काम कर रहे हैं कोई और काम नहीं आपने किया करते थे उनके सब भी लोग लाए हमको अच्छा बहुत पुराने अच्छा मंदिर में पूरी आस्था आपकी है हम अपने बच्पन से आते हैं मंदी के पिटी क्या शुदा मंदीर में आ करके बहुत चैर मिलता है देवी जी की मूर्थी को देखकर के बहुत अच्छा लगता है यही कहना चाहिए बस और क्या है हाँ नहीं पूरी होती है कामना है पूरी होती है आप जो भी कामना लेकर के आते हैं मंदीर की मूर्ती ही इतनी आकरशित है कि आप उसको देखकर के जह हो बहुत पसल्व नावर्थी नावर्मा क्या नाम है आपका? अंजिना वर्मा. अंजिना जी इस काली बारी मंदिर को लेकर आपकी क्या तु श्रद्धा है? कब से आ रहे हैं? श्रद्धा इस मंदिर की मानिता बहुत है. हमने सुना हुआ है. बच्छपन में काफी पहले चोटी थी तबाती थी यहाँ पर अपनी फै कर्म का जो विश्वास है, वो बहुत जादा है. है यहाँ यह सिद्धी बीट मंदिर है, बहुत दूर दूर से लोगाते हैं, कलकत्ते से, काया लखनों से लोकल भी जितनी भी सब बहुत लोग अच्छा आते है. यहाँ एक सिद्धी बीट मंदिर इसलिए है कि मानिता विशुष लोग आते हैं, यहां देखे मौम्वधंन लोग भी आते हैं दर्शं करने के लिए, वोसल लोग आते हैं, सारे गहता हैं, व्युज़धा से ने स्च लाकवर के दाते हैं.